आज के फनकार दोस्तों नमस्कार आज का ये करिक्रम आज के फनकार समर्पित है अभिनेत्री परवीन बावी को प्यार करते हैं शान दे जीते हैं शान दे मरते हैं शान दे प्यार करने वाले प्यार करते हैं शान दे जीते हैं शान दे मरते हैं शान दे जीते हैं शान दे कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कभी रुकते नहीं कहीं जुकते नहीं चाहे कुछ भी वो अंजाओ यार की गली से गुजरते हैं शान से जीते हैं शान से मरते हैं शान से प्यार करने वाले प्यार करते हैं शान से जीते हैं शान से मरते हैं शान से कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर मैं शान से शान से शान से दिल की लगी ये नहीं दिल लगी आते हैं कई तूपां दिल उभरते हैं शान से, जीते हैं शान से, मरते हैं शान से, प्यार करने वाले प्यार करते हैं शान से, वाकई प्यार करने वाले शान से जीने का हुनर बहतरीन जानते हैं। परवीन बावी को भी फैशन और फिल्मों से बेहत प्यार था। 1972 में मॉडलिंग से शुरुबात करने वाली परवीन बावी ने फिल्मों में अभिने के जरिये कदम रखा। और 1973 में बनी फिल्म चरित्र से जिसमें उनके हीरो थे ततकालिन क्रिकेटर सलीम दुर्रानी। लेकिन दोस्तों उनकी पहली सुपर हिट फिल्म थी मजबूर। जिसमें उनको मौका मिला आमिता बच्चन के साथ 1974 में। रुठे यार को मनाना मुश्किल है रुठे यार को मनाना मुश्किल है। सुने घर को बचाना आसान है। सुने दिल को सजाना मुश्किल है। रुठे यार को मनाना मुश्किल है। परवीन बावी का जन्म चार अप्रेल उननीस सो उन्चास को गुजरात के जूनागड में एक मुस्लिम परिवार में हुआ था। उनकी स्कूली पढ़ाई और कॉलेज की पढ़ाई दोनों ही एमदाबाद में पूरी हुई। फिल्मों में प्रवेश के बाद परवीन बावी ने हिंदी फिल्म संसार में नाइका या हिरोईन की इमेज को बेहद ग्लेमरेस और फैशन परस्त बनाया। जाहिर है वो चर्चा में थी और इतनी मकबूल हुई कि 1976 में एक जानीमानी विदेशी पत्रीका के मुक प्रिष्ट पर उनको बाईज़त प्रकाशित किया गया। असाहुन तुर जान आए जिन रे गये थोड़े। लिखने वाले में लिख जाले मिलने के साथ विछोड़े। असाहुन तुर जान आए जिन रे गये थोड़े। आसा हुन तुर जान आए दिन रे गैने थोड़े मुश्किल है इस शहर से जाना फिर जानी कब होगा आना याद ना आना भूल न जाना याद ना आना भूल न जाना ये दिल कैसा है दीवाना तार दिनों में इसने कितने रिष्टे नात तोड़े आसा हुन तुर जान आए दिन रे गैने थोड़े परवीन बाबी को हिंदी फिल्मों ने सफलतम अभिनेत्री का दरजा दिलाया खास बात ये कि अपने दौर की तमाम अभिनेत्रियों जैसे है ममालिनी, रेखा, जीनतमान, जैया भादुडी, रीना रॉय और राखी जैसी अभिनेत्रियों की मौझूद्गी में भी परवीन की कामिया भी शानदार तरीके से कायम रही और आगे बढ़ती रही रंग ले आएंगे, रूप ले आएंगे, रूप ले आएंगे, रंग ले आएंगे, रूप ले आएंगे काघज के फूल, फूल अरे दूल, काघज के फूल, खुश्बू कहां से राएंगे अमिता बच्चन के साथ परवीन बावी को आठ बार कास्ट किया गया और खुबी ये कि सभी फिल्में हिट और सुपर हिट रही थे इतना करे क्यों धंदर दुनिया क्या कहेगी हमको हम समझा अकल वाला पिल्कुल एडियट है तुमते हो इतना करे क्यों धंदर दुनिया क्या कहेगी हमको हम समझा अकल वाला पिल्कुल एडियट है तुमते हो अंग्रेजी में ना बोलूरे I love you गुजराती माशुकां बोलू बेंकर हुचो बंगाली में ना बोलू रे आमी तुमा के भालो गाशिक और पंजाबे में ना बोलू तेरी सो के तेरे बिन मर जाना मैं दन प्यार करनिया बे तेरे जया नहीं लबना हो साथी हो गुजराती में बेंकर हुचो तू जल्दी से हां करते वरना तेरी कसम खाता हूँ सारी दुनिया के आगे जानी अभी पोईजन खाता हूँ तू जल्दी से हां करते वरना तेरी कसम खाता हूँ सारी दुनिया के आगे जानी अभी पोईजन खाता हूँ अंग्रे जी में केती हूँ के आए लाव यू गुजराती मा बोलू तने बेंकर हूँ छो बंगाली में केती हूँ आमें तुमा के भालो बासी और पंजाबी में केंदी हूँ तेरी तो हाँ तेरे बिन मर जाना मैं तनू प्यार करना तेरे जी यू नई यू लवणी वो साथी हूँ अंग्रेजी में केते हैं कि I love you गुजराती मा बोले तने बेंकर हूँ छो बंगाली में केते हैं आमिता मा के बालो बासी और पंजाबी में केते हैं दोस्तों अमिता बच्चन के अलावा भी उस दौर के अन्य हिरोज ने भी परवीन बाबी का साथ निभाया शेशी कपूर के साथ 1979 में सुहाग और काला पत्थर और 1982 में नमक हलाल ये क्या घजब हुआ ये कैसे कफ हुआ नजानू में नजाने वो जवाने जाने मक हसीन दिल रवान मिले तो दिल जवान निसार हो गया कि पुआते हो पाल भाल घड़ चाल लुआते हो भुआते है're दूर से देखो देखो दिल रुबा ऐसी ऐसी तरत तरत खाई खाई बेजबा दिल ने दिल ने चोटी एक ऐसी अरे वो मिली नजर अरे ये हुआ हसी नजर नजर में ये समा बदल गया चलाया तीर जो मुझी पे चल गया गजब हुआ ये ना हुआ ये कब हुआ नजानू में नजाने वो जवाने जनमत हसी न दिल रुबा मिले तो दिल जमा मिसार हो गया शिकारी खुद यहां शिकार हो गया ये क्या सितम हुआ ये क्या जलम हुआ ये क्या खजब हुआ ये कैसे कब हुआ नजानू में नजाने वो कर दो दिल ये प्यार में कैसे होता है देखो कातिल कातिल जान मन कैसे होता है देखो अरे वो मिला सनम अरे ये हुआ सितम वो दुश्मन जाना दिलदार हो गया सयाद का बुलबुल से प्यार हो गया खजब हुआ ये क्या हुआ ये कब हुआ ने जानू मैंने जाने वो जवान जानने मन हसीन दिल रुबाया मिले तो दिल जवाँ मिसार हो गया शिकार खुद यहां शिकार हो गया ये क्या सितम हुआ ये क्या जुलंगुआ 1975 में फिरोस खान के साथ उनके फिल्म थी काला सोना धरमेंदर के साथ 1983 में जानी दोस्त और आप बेट फिल्मों में एक फिल्म आई थी मार्क जुबेर के साथ 1982 में परवीन बावी ने काम किया था फिल्म बहुत चर्चा में रही थी और वो फिल्म थी ये नजदी किया में पाहिं सांसों में सांसी नजरों में तुदी हाँ के तुनी हसी है मर्शिली मर्शिली धीनी धीनी आह धीनी धुमा धीन सासरूं आप हो जो सात में कुछ न चाहिए हुजूं कुछ न चाहिए हुजूं कुछ न चाहिए हुजूं तीवार, नमखलाल, शान और अमर अकबर एंथिनी जैसी फिल्में हमेशा ही परवीन बाबी की याद दिलाती रहेंगी हमको तुमसे हो गया है प्यार क्या करें बोलो तो जीए, बोलो तो मर जाएं हमको तुमसे हो गया है प्यार क्या करें बोलो तो जीए, बोलो तो मर जाएं हमको तुमसे हो गया है प्यार क्या करें बोलो तो जी बोलो तो मर जाए हप तो तुम से हो गया है प्यार क्या करी लगवख साथ से ज्यादा फिल्मों में काम कर चुकी परवीन बावी बेहद स्टाइलिस्ट और फैशनेबल थी फिल्मी सिचुएशन के मताबिक रहते हुए भी परदे पर उनकी उपस्ति थी सबसे अनोखी सबसे जुदा हुआ करती थी परवीन बावी ने विवाह नहीं किया था अपनी तनहाई के साथ खुद को समझना उन्हें बेहद अच्छा लगता था सांसों में तेरी खुश्बू के देरी सांसों में तेरी खुश्बू के देरे मसरी के घेरों में हम खुश्बू के देरे सांसों में तेरी खुश्बू के देरे मस्ठी के घेरों में हंकोई जाते हैं बाहों में तेरी मस्ठी के खेरे मस्टी के है खाबों में घिसको तनहा जवानी बजों से तक कि तीची तू होईी है कुछ खाब मेरे कुछ खाब तेरे यू मिलते जाते हैं दिल खिलते जाते हैं लब लब भुनाते है सासों में तेरी खुशबू के तेरे बाहु में तेरी मस्टी के तेरे अपने दौर के टॉप डिरेक्टर्स और टॉप हिरोस के साथ काम करने के बावजूद परवीन बावी डाउन टू अर्थ रहा करती थी दोस्तो कलाकार मूडी भी होते हैं और ऐसा ही परवीन के साथ भी हुआ 1983 में अचानक विदेश जाकर परवीन बावी ने सब को चौका दिया था अपने नीजी कारणों से एका की रहकर 1988 में उन्होंने एक बार फिर मुंबई का रुख किया और फिल्म आकरशन में एक विशेश भूमी का भी नभाई उसके बाद वो फिल्मों में नजर नहीं आई कहा जाता है कि सत्रह सालों तक उन्होंने एका की जीवन जिया पबलिक और फिल्मी लाइफ से उन्होंने खुद को दूर कर लिया था और 20 जनवरी 2005 को परवीन बाबी ने जिन्दगी को अलविदा कह दिया दोस्तो जमीन से आस्मान के सितारों की चमक कभी धुंदलाती तो कभी उभरती सी दिखाई देती है लेकिन परवीन बाबी वो सितारा थी जिनकी चमक हमारे दिलों में हमेशा हमेशा बनी रहेगी उनके चाहने वाले उन्हें कभी भुला नहीं पाएंगे प्यार करने वाले प्यार करते हैं शानते जीते हैं शानते, मरते हैं शानते तो यह था आज के फनकार प्रोग्राम आज हमने याद किया सुपर फैशनेबल फिलम अभिनेतरी परवीन बाबी को संपादक और प्रसुत करता रमेश गोखले और अब अपने दोस्त राजे इंद्र त्रिपाठी को भी दीजिए इजाज़त नमस्कार